यह 2010 वाली है, इसका key control का connection बताता हूं कौन-कौन से, छल इसका आगे का दिखाये तो कौनसा मोडल है? यह IV टेक है 2010 वाली, अब सिधह अंदर चलते हैं इसकी wiring का connection देखते हैं तो बतायता हूं उसका की कंट्रोल यह वाला है आपको कोई भी स्टेरिंग विल का कनेक्शन का कुछ बता करना है तो मेरे को आप ड्रॉप कर देना मैसेज मैं आपको जुरूर बताऊंगा इसके बारे में तो अभी यह होंड़ा सीटी 2010 वाली थी जो मैं आपको बता रहा था आई भी टेक तो इसका जो स्टेरिंग विल का कनेक्शन है एक तो सबसे पहले दिखाता हूं आपको वारिंग पहले सभी कर लूँ सोकेट को बिल्कु सीधर रखे यह Ciqa ट्रोफ वाला इसको उपर की तर往ढकर रखें यह जो anti साथ मां कोनोट सोकेट ऑपर की तरफ होना चिह है पिर उपर की तरफ से जब हम आएंगे यह देखो यह राइट में है वायट दिख हुरी और वैंकर डिकांपड की तिर्फ होना चाहिए हमेंसा और यह जो पिंक दिखाए दिरी आपको अब्बैक्की कि आपको फ्रहयु यह दोनों फिर वाइट ठीके लोगिशी वह गुब याज इसे इक उपड़ हुग हो गई नहीं रहे पक्ली इक यहDie ग्राउंड आप जो हमारा Android system aftermarket से आता है इन दोनों में लगाएंगा तो हमारा की कंट्रोल वर्क करेगा कि मैं आपको दिखाया तो इसका की कंट्रोल कुन सबला है यह बटन है इसका यह एक्चले में गाड़ी अक्षिटेंट हुए थी उड़ तो एरबोक इसका पॉप हो गए था तो इस कारें से तोड़ा गंदा दिख रहा होगा पर यह connection इसका चलू हुए मैं आपको चलू करके दिखाता हूं इसका connection तो इवर चावी लगाता हूं दिखाता हूं इसका steering wheel काम कर रहा नहीं कर रहा हुए यह बटन दबाता हूं इसका देवी देखो यह काम कर रहा बटन हमारा तो हमारा steering wheel control बिल्कुल ओके white वाला जो है minus बताया था उसके just बिल्कुल नीचे pink वाला की वन का है और हम उपर से count करेंगे तो यह एक दो तीन चार मतलब कि blue के साथ में ही इसका ground की connection है और just उसी के नीचे ही same pink वाली जो है वो की वन है सोकट इस तरीके से रखना बस जिद्यान अखना और शोकट उपरेज का cut बनावा लॉक जिन वाए वो जैनी